सच्रकाल पेंसी अंदेखरेस तारही दर्शकांदा सो आगता है प्रदानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने आज अपनी पतनी सोफिय ट्रूडो देनार मिल के देश वासी अनू संदेश देता दरसल इंटरनेशनल विमेंस टेनू समर्पिते संदेश सी जिस्टे विच्परदानमंत्री जस्टिन ट्रूडो देवलों कुछ गल्लां गहियां गहियां ताको ज उन्हादी पतनी देवलों जिस्टे वले उन्हाने केडियां गल्ला कहियां उथानों नसी दसांगे जिना कहा कि औरतां ते बच्चियां हार रोज दुनिया नू बदल रहीया ने, फिर चाहे हो कोई वी औरत क्यों न होवे, जिसले उहो औरतां दी शक्ती ते उना दी लीडर्शिप दा सन्मान कर दे ने, जस्टिन टूडो ने कहा कि आज हार थांदे होते औरतां दिया दूडे ते मापया वजों, ओहो एहे स्थाइबन ओन दी कोशिश कर देने के उना दे बच्चे इहे गल समझन के एक व्यक्ती दूज्जे नाडो ज़्यादा जरूरी नहीं हुंदा, जिसले उना कहा कि ना ही जस्टिन ते ना ही उना नूँ कोई डार है, एक एंदे होए कि फैमिनिस्ट ने, जिसले जस्टिन तूडो ने कहा कि देश विच फैमिनिस्ट ने जिना ने काम करके सब नूँ उत्थे ले आंदा है जथे आज सब मौझूद ने, ते देश वासी ते उना दे काम नूँ समर्थन दिन दे रहना, जारी रखना चाहिदा है, जिना कहा कि ए यहे आर्थिक फाइदे तों भी उपर है, यहे नौजवान ओरतां देलेई है जो देश देविच हर पासे मौजूद ने, जिस देलेई एस थाइबन ओना जरूरी है के हो जही दुनिया देविच अग्ये वदन, जित्थे कोई वी सुपने ले सकन हो, ते नाल ही उना सुपने जियों सकन, इस तरान उना ने COVID-19 दुरान दे हलाद दावी जिकर कीता, उना केहा के के इस तरान कई और ता वड़ी चुनोती दे विचो लांग रहिया ने, फिर बेशक अपने बच्चेयां दा ते आनरखर नू लेके होवे के उस तरान उना दे कोड वित्ती मदद इस तरान उना दे वल्वा थे जिकर कीता गया, जिस दे लही सोफिर टूडो ने केहा कि कई और ता अनर ने नाल उना ने गलबात वी कीते या, जिना ने अपने अनूपब सांचे कीते ने किस तरा अधिया चिनोतियां दे विचो हो लांग रहे ने, जिस देलही परदान मं नों देती जारही मदद आवी जिकर कीता। और तानु दती जावी जिस्टे भुच हीसा लेंड देली वपारानु के हाग्या। दोती समानु रग्याख के लिकर सेटनेullen। पती सेबले हमेह सेटने के छवे सका जा कर दोलिख सेटनेती जाज़राना यही सेटने पाराम। कि व्याशवारानी के जसस कρούक हो बिव्याशन। याल् sorts silence you wanna? मागले म teknवाशवा़ छारी औरता है उालाम। प्रच्टा ये वीज़ जान अीनोमिस जाह, वीज़ एक शीनों की जाता है. लिज़ एक यान उनलाव इंसकर उराएंगे एक देखिए एक नारख एक डिर्स जाराएंगें का रयते हैं, जान वे एक राख आफ लोह जाराएंगे जाने छिएए हैं, It's especially important right now when women are bearing the brunt of the impacts of Covid-19 and we face a She-Session. We know that women, in particular racialized and marginalized women, have been disproportionately impacted by Covid-19. They have shared their stories with me. And this pandemic threatens to roll back the progress we've made. We simply cannot let that happen, and we won't let that happen. If you've lost your job, or if you can't afford childcare, or if you're staying at home to take care of your kids. Or if you have experienced gender-based violence in your own home, we want you to know that there's a path forward. And to truly heal and come out of this pandemic stronger, we must have a feminist approach to our recovery. As a government, we're committed to that. And that's why we're creating an action plan for women in the economy and a Canada-wide early learning and childcare system, so we can get women back into the workforce and make life more affordable for your family. And because we know that not every home is a safe place to be, we're providing support to women's shelters and sexual assault centres across Canada. And we will continue to invest in programs that prevent family violence and support survivors. You know, my husband and I are lucky to have an opportunity to use our voices to bring change. But we're speaking to you today as partners, as a mom and as a dad and as friends. And we want you to know that we can't do this without you. We all hold the key through our words, our daily actions and our dreams to build a better country, a better Canada, and to make sure that our kids and grandkids have a solid foundation to build on. We can and we must work together as partners and as allies to achieve gender equality. We need your help because the reality is that we won't be able to do this without you. And all of this, friends, starts now. Happy International Women's Day. We love you.